ओम शांति। आज 19 सितंबर 2021 है और आज की अव्यक्त मुरली में बाबा ने दिलरुबा बच्चों को याद किया। दिलरुबा अर्थात जिसके दिल में सिवाय एक दिलाराम के कोई और ना हो, उसी के गीत हो, उसी के साज हों। और जो बाबा के दिल को जीतते हैं वो जगत जीत भी बन जाते हैं और माया जीत भी बन जाते हैं। आज बाबा ने हम बच्चों को वरदान दिया है, रूहानियत की खुशबू के आधार पर सर्व को परमात्म संदेश देने वाले विश्व कल्याणकारी भव। तो बाबा ने हम बच्चों को टाइटल दिया है, वरदान दिया है विश्व कल्याणकारी का। परिवार कल्याणकारी, अपने एरिया के कल्याणकारी, अपने दफ्तर के कल्याणकारी नहीं, लेकिन विश्व की समस्त आत्माओं का कल्याण करने वाले। तो बाबा ने हम बच्चों को कहा कि जैसे एक गुलाब है जिसके अंदर बहुत खुशबू होती है, ऐसे गुलाब को अगर कमरे में रख दिया जाए तो जो उस कमरे के आसपास से भी गुजरेगा वो उस खुशबू से आकर्षित होगा और सोचेगा कि इतनी सुंदर खुशबू कहाँ से आ रही है, कौन है जो इतनी खुशबू दे रहा है। इसी प्रकार जब हम बच्चे अपनी रूहानियत की शक्ति को, रूहानियत की खुशबू को बढ़ा लेते हैं, अपने अंदर सर्व शक्तियाँ धारण कर लेते हैं, तो हम भी उस खुशबूदार गुलाब की तरह बन जाते हैं जिसकी खुशबू दूर दूर तक फैलती रहती है। आज तक हमने बाबा का संदेश दूसरों को देने के लिए बहुत सारे आयाम इस्तेमाल किए, पर्चे छपवाए, प्रोग्राम्स किए, कॉन्फ्रेंसेस की, प्रदर्शनियाँ की। आज हम इंटरनेट और टीवी के माध्यम से शिव बाबा का ज्ञान दे रहे हैं। लेकिन बाबा ने कहा जो ऐसा समय आएगा जब ये सारे आधार भी नहीं रहेंगे, कुछ ऐसी आत्माएं भी होंगी जिनके संबंध संपर्क में हम प्रोग्राम के माध्यम से रूबरू नहीं हो पाते या जिनके पास इस इंटरनेट या टीवी की फैसिलिटी नहीं है, उन तक बाबा का संदेश कैसे हम पहुंचा पाएंगे। तो उसकी सूक्ष्म मशीनरी है हमारी शुद्धता, हमारी रूहानियत की खुशबू। बाबा ने कहा जितना जितना ये शक्तिशाली होती जाती है उतना हम दूर बैठी आत्माओं को भी बाबा का मुख्य संदेश दे सकते हैं। मुख्य संदेश है कि हम एक ज्योति बिंदु आत्मा हैं, हम परम धाम से आए हैं, शिव बाबा हमारे पिता हैं, वो आए हुए हैं और अब जाने का समय है घर। ये मुख्य संदेश हम सभी आत्माओं को अपनी रूहानियत से दे सकते हैं। तो हमें सेवा करनी है, दूसरों को संदेश देना है, लेकिन इस सूक्ष्म मशीनरी को भी तेज करना है। ओम शांति।